आप इस स्क्रीन पर एक फोटो देख रहे होंगे और मुझे लगता है कि इन्हें आप सभी लोग जानते भी होंगे और जब भी आप लोग इनके पहनावे को देखते होंगे इनके पोसाग को देखते होंगे इनके हाथ में आप देखते हैं इस बहला को देखते होंगे तो आप लोग इन्हें जान जाते होंगे आपको बता दूँ कि इन्नेहंग सिख है और आपको ये भी मालू हैं कि ये समय समय पर कई वार चर्चा में भी रहते हैं अभी हम लोग क्यों बात कर रहें इनके बारे में। उस पर भी अभी चर्चा का कारण क्यों बने हुएं। अख्मर किया हुआ है उनसे भी इनोंने कई लड़ाईया लड़ी हुई है और मुझे लगता है कि अगर आप लोगों ने इतिहास पड़ा है अपने देश का तो आपको इनके बारे में मुझे लगता है कि कुछ तो जानकारी होगी और नहीं है फिरहाल तो हम लोग आज इस क् खाका खीच लेंगे विस्तार से इनके बारे में हम लोग बात कर लेंगे आप लोग सबसे पहले इनकी एक तस्वीरे देख लीजे अच्छी तरह से आप देखें इस तरह का आप देखते हैं पगड़ी आपको देखने को मिलेगी आप देखेंगे इस तरह से आप देखते ह पर आप लोगों ने देखा भी होगा ठीक है तो अभी क्यों चर्चा में क्योंकि आपने देखे कि सिंदू वॉर्डर एस इंदू वॉर्डर आप दिल्ली के पास देखेंगे और आपको बता दूं कि यहां किसान अंदोलन एक लंबे समय से चल रहा है और इसी में आप देखेंगे निहंग सिख भी आपको देखने के मिलेंगे तो यहां क्या हुआ है कि 15 एक्टूबर को एक व्यक्ति की वेहरमी से हत्या कर दी गई और इसके जिम्मेदारी आपको बता दूं कि निहंग सिख न उसके साथ यह ब्यक्ति ने छेड़चार की हुई थी यह आपमान किया हुआ था तो इसी के कारण हमने इसकी हत्या कर दी गई है और याद रखेंगे एक तरह से आपको बता दूं कि यह जाच हो रही है उसके बास आपको कुछ जानकारी सामने आएगी जो जाच में निकले अभी हम आप लोग कुछ नहीं कह सकते हैं और पिछली साल आपने देखा हुगा करोना महामारी का तबाही मचाय हुए थे एक तरह से और लॉकडाउन लगा हुआ था तो उस समय आपने देखा है कि पुलिस ने पास मागा हुआ था तो पिछली साल अपरेल 2020 में पंजाब क या बैलकुल गलत है ठीक है इसलिए तो कहता हूँ कि एक सिक्के की दो पहलो होते हैं आप लोगों को देखना चाहिए दोनों पक्छों को सुनना चाहिए उसके बाद आपको निश्क्रस पर पहुँचना चाहिए और एक बात और बता दूँ आपको 26 जन्परी को भी आप लोगों ने देखा होगा कि किसान अंदोलन के चलते किसान नेता अपनी रेली निकाल रहे थे उसमें भी इन लोगों की तस्वीर आप लोगों ने देखी होगी अतीद में नहंग सिक्कों ने धरम को बचानी के लिए कई लड़ाईयां लड़ी हुई है और अपना सर्वोच हैं आप देखें कि इस तरह की कोई सेना रखती है कि धरम की रक्षा करने के लिए आप हिंदू धरम में आप देखते होंगे RSS को ले लिजी आप लोग या फिर आप लोग बजरंग दल को ले लिए आप लोगों चमय रहे तो उसी इस तरह से आप कह सकते हैं कि नहंग सिक् होता है कि इसका तात्वर क्या होता है तो निहांग सब्दी की उत्पत्ति आपको बता दों कि संस्कित भासा कि निसंग सब्दे से हुई है किसे निसंग सब्दे जिसका मतलब रोता है निदर और सुध्य यानि कि किसी मेंसे चंग की और यहीं निहंग बन गया कुछ लोगों के इनसार इस सब्दी की उत्पति-फारिसी सब्दे से उत्ता है जिसका अर्थ होता है तलवार कलम गोड़ा और मघरमच्छ आपको बता दूँ कि मगर मच्च की संग्या मोगलों ने दी हुई थी ने और आप देखेंगे इनके पास गोड़े रहते हैं तलवा रहती है इनकी गोड़े की तो सबारी ही करते हैं गुरू सबद रतनाकर महान कोस में भी आप देखेंगे ऐसा ही एक उललік मिलता है और सरी गुरू गरंत साहिब और सरी दसम गरंत साहिब में भी ए सब्ध आपको निहंग सब्द भी देखने गोडेगा और मुझे लगता है कि एक तरह से आप देखें अगर इनके साथ आप लोग उने कुछ समय बिताया होगा या फिर आप लोग से कि धरम से सम्मंद रखते होंगे तो काफी इनके बारे में आप लोग जानते होंगे और अभी जिस ब्यक्ति ने अपने सरंडर किया हुआ है उसे आप देखें कि कोई डर नहीं था उसके जहरे पाद कि क्या होगा आँगे क्या पुलिस ग्रफता कर रही है या पुलिस के सामने सरंडर कर रहे हैं क्योंकि आप एक तरह से नेड़ा रहते हैं इन्हें कोई डर किसी का नहीं रहता है समय रहे हैं आगे अगर हम लोग बात करेंगर कौन होते हैं निहंग सिख आखिर कहां से निकले हुए तो निहंग सिख के सिखों की एक धरम रक्षक सेना है और इनका आप देखेंगे 320 बर्स पुराना सांदार इतिहास रहा है उन 1299 में सिख पंद के अंतिम गुरु गोविंद सिंग जी द्वारा खाल सा पंद की स्थापना की गई थी और आपको बता दूं कि खाल सा पंद के पास दो तरह के सैनिक हुआ करते थे उस समय की बात कर रहे हैं एक तो आप देखेंगे स साधार कपड़े पहनते थे और दूसरे बहुत थे जो नीले रंग के कपड़े पहनते थे और बड़ी सी पगड़ी लगाते थे और नीले रंग के कपड़े पहनने बालों को ही आप लोग निहंग के नाम से जानते हैं और निहंग सिख आमतोर पर अमरत धारन किये होते हैं और मैंने पहले भी बताया आपको कि इनकी बेस भूसा आप लोग जैसे ही पहनावा देखेंगे आप लोग तुरंत पहचान जाएगे कि निहंग सिख है ठीक है और आपको बता दूँ कि सिख धरम का ही एक तरह से आपके यह अंग है अगर हम लोग निहंगों का बाना की बात तलवार अपने पास रखते हैं अपने पास रखते हैं और हमेसा आप देखते हैं कि नीली पगड़ी बादे रहते हैं और साथ में ही आप देखते हैं कि पगड़ी पर ही चान तोरा लगा होता है हाथ में आप देखेंगे कड़ा पहनती हैं और कमर पर आप देखेंगे कट उसी तरह की हमारे पास कोई हत्यार नहीं हुआ करते थे जो आज कल आप देखते हैं, आपके पास बंदुक हो गया, तोप हो गई आपके पास, आप समय रहे हैं, रोकेट, लॉंचर हो गई आपके पास, उस समय आप सभी जानते हैं कि इसी तरह कि जो भी हतियार हुआ करते थे तलवार हो गई, भाला हो गया, तीर हो गया, इनी से लड़ाईयां लड़ी जाती थी तो उसी में आज भी आप लोगे देखेंगे ये ड़ले हुए हैं, और आपको बता दूं बहतर तीरंदाज भी रहते हैं, समय रहे हैं, और यह भी कहा जाता है कि गुरुप गोगन सिंग कि चार कुद्ध हुआ करते थे, उनमें से सबसे छोटे जो थे उनका नाम था फटे सी और एक कहानी आप कह सकने कि ये आपको देखने को पढ़ने को मिल जाएगे, तो क्या हुआ कि इनके भाईयों की तरह पते सिंग भी योदिकला स्तीगना चाहते थे, लेकिन आप देखेंगे इनके बड़े भाईयों ने कहा कि अभी तुम छोटे हो, यानि कि आप लेकिन इनका जो छोटा भाई था, वो छोटा होने के कारेनों ने कहा कि बड़े भाईयों ने कि आप अभी छोटे हो, आप रोक जाहिएगा, लेकिन आपको बता दूँ कि ये सुनकर फते से इन घर में गए, और बड़ी सी पगड़ी और नेले रंका चोला पहन कर बाहर आ और कहा कि अब तो मैं छोटा नहीं लग रहा हूं, कहा जाता है कि यहीं से नहंग पंत की नेली भेसपूसा का पिचलन सुरू हो जाता है, और एक तरह से आप कह सकते हैं कि यहीं से इनका अस्तित आ जाता है, अगर हम लोग नहंगों में भी आप देखेंगी दो समधाय होत होते हैं, अब आपको बता दूं कि आप लोग हिंदू धरम से जुड़े होंगे कोई, तो आप लोगोंने संत देखेंगे, सन्यासी देखेंगे, तो आज कल आप देखते हैं, दो तरह की सन्यासी होते हैं, एक तो आप देखते हैं कि जो साधी बादी कुछ नहीं करते हैं, गर परिवास सब छोड़के निकल जाते हैं और एक आप देखते हैं गरस्त होते हैं यानि कि साधी करते हैं अपने घर में रहते हैं भी भी विच्चों के साथ रहते हैं तो एक तरह की वो भी सन्यासी ही होते हैं जिनने आप लोग गरस्त सन्यासी भी कह देते हैं, तो गरस्त निहंगों की पत्निया वच्चे भी वही बेस्दारन करते हैं, जो निहंग करते हैं, और ये सबी भी समुहों के साथ ही चलते हैं, और अगर आप लोग दिल्ली के असपास रहते हैं, तो आप लोग जाकर इनकी अज़ पर आप लोग देख सकते हैं सेखी गुरुओं के जीवत से जुड़े स्थानों पर एक तरह से घुमते रहते हैं जैसे आप देखेंगे मागी के दिन ए मुक्त सर साहिब जाते हैं जहां गुरु गोविन सिंग ने चाली मुक्ती को आसी बात दिया था इसके बाद आनन्द पूर्साहिब में होली खिलने जाते हैं जिसे आप लोग होला महला भी कहते हैं और इसी तरह आप देखते हैं इनके जत्ते बाइज जगों पर भी जाते रहते हैं इनके तीन दल एक तुट्टना दल और एक आप देखेंगे बिधीचंद दल और एक बुड्ड़ और इनके सबके अलग-अलग मुखिया होते हैं, जिने आप लोग जथेदार कहा जाता हैं, किस नाम से जाते हैं, जथेदार के नाम से हैं, अब बात आती है कि नहंगों की काम क्या होते हैं, तो आपको बता दूँ ये कहते रहते हैं, नहंग सिख्खे रोज गुर्बानी का पाड़ करते हैं और बाने में रहते हैं भिरमण करते रहते हैं यानि कि घूमते रहते हैं आस्तो और सस्थ का अब श्हास करते देखते होंगे और आप 12 मेंना देखेंगे कि 12 में यह अपना लंगर व्योस्ता खाने पीने की व्योस्ता करते रहते हैं। लॉकडाउन भी भी आप लोगों ने देखा है कि सबसे जाना अगर किसी धर्म में आपने देखा है कि मदद की हुई है गरीबों की चलते हुए राहगरों की तो वो सिख धर्म था लंगर लगाए हुए थे अभी किसाना अंदुल में आप लोग देख लीजेगा और नेहंग से कि आधी गरंथ साहिब गुरू गरंथ साहिब पर साथ साथ आप देखेंगे स्री दसंद गरंथ साहिब और सर बलोहए गरंथ को भी मानते हैं और आखमर कारियों को उसे देश की रक्षा भी नोने की हुई है पहले भी बात कर चुका हूँ खालसापन्थ में नेहंग्ए आता है अहमद साय अब्दाली इसने पंजाब पर कई बार आखमड भी किया हुआ है और उसका सामना करने के लिए उसे रोकने के लिए आप देखेंगे नहंग सिक्खों की बहुत बड़ी भूमिका रही है और आभी भी बता रहा हूं कि आप लोग इतिहास पढ़िएगा तो नहंग योद्धाओं को ही दिया जाता है उनकी सेनावे भी आप देखेंगे नहंगों का एक खतरनाग जथा होता थे जो इसलामिक आकमरकारियों से लड़ने में माहर हुआ करता था और हाला कि साल 1849 में सरकारी खालसा के पतन से नहंग का प्रभाव कम हो गया था और दुन दिये गोर्खा और मंगोल समूराई योद्धाओं की तरह भी नेड़य और सस्ति-धारी होते हैं यह योद्धिकी हरकला को जानते हैं और कई तरह की खतरनाग करतौ करतव दिखाने में भी माहर होते हैं और नहंगे सिक्खों के समूर एक समय देश के सबसे खतरनाग सेन सक भी इनका वाना इने वाकियों से इने अलग रखता है लेकिन आज अदिकतर ये घुम घुम कर गुर्वानी का पार करते हुए ही आपको देखने को मिलेंगे तेकि आयोध्या आप लोग देखते हैं जहां आप देखते हैं कि एक भब राममंदीर बनाये जा रहा है इसकी रक् मोगलों की साही सेना का भीचन एयोध्या था और जिसमें मोगलों की सेना को बुरी तरह से हार का सामना करना पड़ा था और उस बक्त दिल्ली और आगराप और ओरंग जीप का सासन था और इसे उद्ध में गुरू गोविंद सिंग की नेहंग सेना क्यों चिम्टा धारी साधूं का साथ मिला था और कहते हैं कि मुगलों की साही सेना की हमले की खवर जैसे ही चिम्टा धारी साधू बाबा वैशनव दास को लगी तो उन्होंने गुरू गोविंद सिंग से मदद मागी और गुरू गोविंद सिंग ने तुरंथ ही अपने सेना भेज़ दी थी और दसंग गुरू समय सिंग सिक्खों की और इस घटना की बात करें अगर आप देखें अगर हकीकत में इनकी घटना इन्होंने की हुई है तो इसका देखें निंदा तो की जानी चाहिए हमारे देश में नियम कानून है समिधार के साब से चलता है हमारा देश किसी के आप देखें धार में के नि कि अब दिखेंगे ke Bu् historically 8 चाने करता है तो यह कहानी रहती परंपरा है तो परांपरा को कैसे आप पिंटा शक्ते हैं और पुरानी परंपरा चली आ रही है हमारे देश में आप देखेंगे लाप देखने को मुल जाएंगे मुसलिम सिख्य, जाई, जैन, बेवन नितरम के धरम जातियां अनके नत्भासाएं हमारे देस में यही तो हमारे देस की खुबसूरती है वस अभी एक रहें और कुछ है आप सम्मिधान को भी मांते रहें क्योंकि देस में सम्मिधान, कानून, विवस्ता भी ह हमारे लिए सब कुछ है चलिए इनकी इतिहास के बारे में मुझे लगा बता देना चाहिए तो जानिए आप लोग पढ़ते रहें हम लोग मिलते रहेंगे